दोस्तो आज आपके लिए बहुत ही एक important tutorial ले आया दोस्तो यह important tutorial आप step by step में आपको दिखाऊंगा तो दोस्तो सबसे पहले में यह बूल दिता हूँ यह चैनल पर subscribe करना मत भूलिए क्योंकि computer internet जो tips and tips होता है वो विलकुल free होता है आप बिना समय गबाए इस पर click करके subscribe कर ल tutorial क्या है आज का tutorial है कैसे आप YouTube thumbnails create कर सकते हैं easily YouTube thumbnails आप create कर सकते हैं तो सबल यह उठता है जो आप YouTube thumbnail क्यों create करें क्योंकि जो आप YouTube पर वीडियो देख रहा है वो वीडियो आप के नजर में आ सकते हैं और उपर से beautiful लग रहा है वो थंबेल जैसे आच्चा है वो थंबेल आच्चा होने के कारण है वो वीडियो पर बहुत सारे click आ सकते हैं और click पर सकते हैं तो देख लेते हैं क्या है कैसे आप YouTube thumbnail कर सकते हैं तो मैं recommend करता हूँ Photoshop एक बेस सब्सक्राइब है थंबेल करने के लिए और और क्वाम और अच्छा काम हो सकता है इसके लिए तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं मैं Photoshop के ओपन करूंगा यह Photoshop के old version है आप चाहे तो new version है उसकर सकते हैं यह file पर जाकर आप new में जाकर यह जो custom है आप white और height picture size भी आप दे सकते हैं इस पर मैं यह size रखने वाला हूं तो ok कर देजे देखिए एक page आगया एक page का size वह मैं पहले से हम create कराया तो इस पर हम एक thumbnail create करूंगा तो देखिए यह जो डबबा है यह create a new layer इस पर click करके एक layer लिएंगा और यह जो काला है काला पर click करूंगा यह fill color है और मैं color चोज करूंगा जो मेरा color पसंद है यह color ठीक है और आपका keyboard पर control और delete option दबाया दबा कर आप यह color आ जाएगा यह page में और text है यह button text button पर आप click करके आप यह page पर click करना होगा और आप लिख सकते हैं देखिए नहीं आता यह color पर आप click करके select करके टेक्स को select करके color पर click करके आप white कर लिजिए देखिए आ गया थोड़ा सा बाद है अहां चला आएगा देखिए आए और इस पर click करके आप इस पर click कर लिजिए how to देखिए दोस्तों बहुत बड़ा हो गया आप टी पर click करके पूरा select कर दीजिए और इस पर click करके आप size भी कम कर सकता है देखिए 10 हो गया आप इस क्लिक करके बोल्ट कर सकते है और ठीक है दोस्तों तो देखिए आप select करके font भी बड़ा सकते है बहुत सारी font है font भी आप style भी बड़ा सकते है ठीक है दोस्तों और आप picture भी add कर सकते है और आप यह file में जाकर open कर सकते है open पर जाकर आप एक यह picture भी आप add कर सकते है इस पर control और T select कर आप shift दवा कर आप यह बड़ा कर सकते है तो देखिए और eraser में जाकर आप ठीक है दोस्तों और आप save भी कर सकते है फाइल में जाकर आप save as और इस पर format भी change करके जेफीजी में जेफीजी फर्माट राखकर नेम देखर एक कस्टोम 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 तो दोस्तों आज के लिए इतना ही तो नेक्स टीटोरियाल में लेकर हाजिर होंगो मैं तो जाए हिंट मन्ने मातरा में मो आए कर दो